जैसा कि आप यहां देख रहे हैं, हमारे पास एक से लेकर पचास तक इन गोलों में हमने संख्याओं को रखा है आज हम देखेंगे कि कैसे हम खेल-खेल में अभाज्य संख्याओं सीख सकते हैं सबसे पहले, जैसा कि हम जानते हैं कि एक ना तो भाज्य संख्या है ना अभाज्य संख्या इसलिए इस एक को हम यहां से निकाल देते हैं अब सबसे पहले हम दो का पहाड़ा पढ़ेंगे और जितनी संख्याए इसमें दो के पहाड़े वाली हैं उन सब को इसमें से निकाल दें जैसे 2 कम दो 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40 और इसी प्रकार 42, 44, 46, 48 और 50 तो ये संख्याएं दो के पहाड़ों वाली हमने सब इस चार्ट में से निकाल दिए इसके बाद अब हम उन संख्याओं को निकालेंगे जो दूसरों के पहाड़े में किसी और पहाड़े में आती हूँ तीन अपने अलावा किसी और पहाड़े में नहीं आता शमा कीजेगा इसमें से हमें दो को भी नहीं निकालना था क्योंकि दो जो है वो अपने अलावा किसी और पहाड़े में नहीं आता जी हां इसी प्रकार तीन भी किसी और के पहाड़े में नहीं आता सिरफ अपने ही पहाड़े में आता है इसले इसको भी रहने देंगे लेकिन तीन का पहाड़ा पढ़ेंगे तीन नहीं हटाना है छे हट चुका है तीन तिया नौ इसको हम हटा देते हैं बारा हट चुका है तीन पंजे पंदरा इसको हटा देते हैं अठारा हट चुका है तीन के जो गुनज थे वो भी इसमें से निकाल दिये हैं लेकिन फिर से दोहरा रहा हूं कि दो या तीन को हमने इसलिए नहीं हटाया क्योंकि यह अपने अलावा और किसी पहाड़े में नहीं आता इसलिए इसलिए इसे नहीं हटाएंगे लेकिन हम पांच का पहाड़ा पढ़ेग सो पांच के गुनज में 5 , 10 , 15 , 25 , 25 यहा है इसको हटा देते हैं 30 , 35 को हटा देते से पाँच के गुनज में इसमें से हटा दिये 6 क्यूंकि रहीống से दोहरा इसलिए छे का पहाड़ा भी हमें पढ़ने की जुरुरत नहीं है साथ साथ अपने अलावा किसी और पहाड़े में नहीं आता इसलिए साथ को नहीं हटाएंगे लेकिन साथ का पहाड़ा पढ़ लेते हैं साथ एकम साथ साथ दूनी जौदा साथ या इकिस साथ चोके अठाइस पैंतिस बैालिस साथ साथे उन्चास उन्चास भी हम यहां से हटा दे इसी प्रकार से आठ का पहाड़ा ती नौ का पहाड़ा दस का पहाड़ा क्योंकि ये आठ नौ और दस दूसरे संक्याओं के पहाड़ों में आते हैं इसलिए हमने इनका पहाड़ा नहीं पढ़ा 11 का पहाड़ा पढ़के देखते हैं 11 एकम 11 क्योंकि ये और किसी पहाड़े में नहीं आता इसको नहीं अटाएंगे 11 दूने 22, 11 ते 33, 11 चुक्य 44 ये सारी संख्याई निकल चुकी है तो मुझे लगता है कि 50 तक की सभी संख्याओं में से जितनी संख्याओं दूसरों के पहाड़ों में आती है वो अब निकल चुकी है आएए अब ये जो हमारे पास संख्याओं बची है ये हैं अभाज्य संख्याओं 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 29, 30, 37, 41, 43 और 47 एक से लेकर पचास तक की संख्याओं में ये ही अभाज्य संख्याओं है और जैसा कि आपने देखा कि हमने इस छोटी सी एक्टिविटी में खेल-खेल के माध्यम से ही कुछ कीटियों को हटा कर हमने अभाज्य संख्याओं को प्राप्त किया है और इसी प्रकार से बच्चे 100-200-500 अभाजय संध्याओं को खेल-खेल में इस वीड़ी से ग्याद कर सकते हैं कर सकते हैं